नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं ख़बर दोपहर। मैं हूँ प्रीति सिंह। शुरुआत मुख्य समाचारों के साथ। पूर्वोत्तर में प्रथम चरण के लिए चुनाव प्रचार ने पकड़ा जोर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अरुणाचल प्रदेश के आलो में रैली, कहा पाँच साल का सेवा भाव और पचपन साल के सत्ता सुख का लोगों ने देखा फर्क। असम के डिब्रूगढ़ और तेजपुर जिले में रैलियों को करेंगे संबोधित। बीजेपी अध्यक्ष के नामांकन में एनडीए का शक्ति प्रदर्शन। गांधीनगर सीट से अमित शाह का नामांकन। शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे, अकाली दल प्रमुख प्रकाश सिंह बादल और एलजीपी सुप्रीमो रामविलास पासवान ने भी शामिल। समाजवादी पार्टी ने कानपुर से श्रीराम कुमार और गोरखपुर से रामभुआल निषाद को बनाया उम्मीदवार। सामाजिक परिवर्तन लाने में न्यायपालिका की अहम भूमिका। विशाखापट्टनम जिला अदालत की 125वीं वर्षगांठ समारोह में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू का संबोधन, कहा लोकतांत्रिक राजनीति का प्रमुख स्तंभ न्यायपालिका। भारत बोलीविया ने संस्कृति, खनन, अंतरिक्ष समेत आठ एमओयू पर किए हस्ताक्षर। बोलीविया को 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर लाइन ऑफ क्रेडिट देने की पेशकश। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को बोलीविया का सर्वोच्च सम्मान। और अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट में भारत दक्षिण कोरिया के बीच खिताबी भिड़ंत। आज जीत के लय को बरकरार रखने के इरादे से उतरेगी टीम इंडिया। पोलैंड पर शानदार जीत के बाद हौसले बुलंद। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए नाम वापसी का काम कल पूरा हो गया। इस चरण में 18 अप्रैल को 13 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए संतानवे सीटों पर वोट डाले जाएँगे। इस बीच 11 अप्रैल को होने वाले पहले चरण के लिए चुनाव प्रचार जोर पकड़ने लगा है। सभी पार्टियों के दिग्गज नेता प्रचार में जुट गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज पूर्वोत्तर के दौरे पर हैं। प्रधानमंत्री ने अरुणाचल प्रदेश के वेस्ट सियांग जिले के आलो में एक जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि ये मेरा सौभाग्य है कि देश के इस महत्वपूर्ण भाग को पिछले पांच साल से नए भारत का नया ग्रोथ इंजन बनाने का प्रयास कर रहा हूं। साथ ही अपने काम का हिसाब देने की शुरुआत भी अरुणाचल प्रदेश से ही हो रही है। उन्होंने कहा कि सरकार ने आपकी आशाओं आकांक्षाओं को सम्मान दिया। आजादी के सात दशक बाद अरुणाचल को रेलवे मैप में लाने का अवसर मिला। कांग्रेस पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि पांच साल का सेवा भाव और पचपन साल के सत्ता सुख का फर्क यही होता है। कांग्रेस के हमेशा करप्शन से मजबूत साठगांठ रही।
आपका साथ मिला तभी हमारी सरकार अरुणाचल प्रदेश के करीब पचास हजार परिवारों को पहली बार बिजली का कनेक्शन दे पाई। ये आपका साथ मिला तभी तो हमारी सरकार अरुणाचल की चालीस हजार माताओं बहनों को मुफ्त में गैस का कनेक्शन दे पाई।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस समय असम के मोरन में जनसभा को संबोधित कर रहे हैं।
आपने देखा होगा
आइए आपको सीधा लिए चलते हैं।
अंतरिक्ष में जाकर के जीवन सैटेलाइट को तीन मिनट में यहां से जाके गिरा दिया।
Prime Minister Modi there addressing a rally in
और आइए खबरों में आगे बढ़ते हैं। मिशन शक्ति पर प्रधानमंत्री का राष्ट्र के नाम संबोधन आचार संहिता का उल्लंघन नहीं है। चुनाव आयोग ने विपक्ष की शिकायत को खारिज कर दिया है। आयोग ने इस मामले की विस्तृत जांच के बाद कहा कि संबोधन से आचार संहिता का उल्लंघन नहीं हुआ है। प्रधानमंत्री ने बुधवार को मिशन शक्ति की कामयाबी से देश को अवगत कराने के लिए राष्ट्र के नाम संबोधन दिया था। सीपीएम नेता सीताराम येचुरी ने सरकारी प्रसारण सेवा का इस्तेमाल करने के कारण इसे चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन होने का दावा करते हुए आयोग से शिकायत की थी। इस मामले में आचार संहिता के उल्लंघन से जुड़े विभिन्न पहलुओं की जांच के लिए गठित समिति की रिपोर्ट के आधार पर आयोग ने येचुरी की शिकायत को खारिज कर दिया है। समिति ने इस मामले की जांच के लिए सार्वजनिक प्रसारण सेवा से जुड़े दूरदर्शन और आकाशवाणी के प्रधानमंत्री के संबोधन के प्रसारण की फीड का स्रोत और दूसरी जानकारियां मांगी थी। फीड के स्रोत की जांच के आधार पर समिति ने प्रधानमंत्री के प्रसारण को आचार संहिता के उल्लंघन के दायरे से बाहर बताया। और आइए एक बार फिर से आपको असम के मोरन लिए चलते हैं, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनसभा को संबोधित कर रहे हैं।
चाहिए कि नहीं चाहिए? दागदार लोगों को विदाई होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? भाइयों बहनों, देश को निर्णायक सरकार चाहिए या फिर सिर्फ नारे लगाने वाली, झूठे वायदे करने वाली सरकार चाहिए? ये निर्णय करने की घड़ी आ गई है। साथियों, मोरान की तो पहचान ही मजबूती से है। जो मोरान की पहचान है वही पहचान पूरे हिंदुस्तान की होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? अगर मोरान मजबूत है तो हिंदुस्तान भी मजबूत होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
ये पहचान सिर्फ एक परिवार की गुलामी करने वाले क्या कभी दे सकते हैं? दे सकते हैं क्या? भाई और बहनों, भारत मजबूत तभी हो सकता है जब असम मजबूत होगा, नॉर्थ ईस्ट मजबूत होगा। यही प्रयास केंद्र और असम की एनडीए सरकार किया है। यहाँ के हम, ये हमारे तमाम साथी एनडीए के सभी घटक असम के में भी और दिल्ली में हम भी ये विकास के ही कामों में लगे हुए हैं। साथियों, उन लोगों को तो चौकीदार से तो नफरत है ही, चाय वालों से भी ये तिल मिलाए हुए हैं। पहले मुझे लगता था कि सिर्फ ये एक चाय वाले वाला ही इनके निशाने पर है, लेकिन जब देश भर में घुमा तो पता चला कि असम हो या पश्चिम बंगाल, चाय उगाने से लेकर चाय बनाने तक जो भी चाय से जुड़ा है उसकी तरफ ये देखना भी पसंद नहीं करते। वरना क्या कारण है कि दुनिया को मशहूर असम चाय पिलाने वाले सात दशकों तक परेशानी में रहे, उनको मूल सुविधाएँ तक नहीं मिल पाई। साथियों, चाय वालों का दर्द ये चाय वाला ही समझ सकता है। इसी का परिणाम है कि दशकों के इंतजार के बाद पहली बार यहां के चाय वालों के बैंक खाते खुले।
तो ये सीधी तस्वीर आप असम के मोरन से देख रहे थे, जहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनाव प्रचार करते नजर आ रहे हैं। वहीं पहले और दूसरे चरण के चुनाव प्रचार के साथ ही तीसरे चरण के लिए भी नामांकन जारी है। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह आज गांधीनगर लोकसभा सीट से नामांकन दाखिल कर रहे हैं। अहमदाबाद में एक जनसभा के अलावा रोड शो में भी वो शामिल हो रहे हैं। चार किलोमीटर लंबा रोड शो अहमदाबाद के सरदार पटेल प्रतिमा से शुरू होकर घाटलोडिया इलाके पर संपन्न होगा। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह रोड शो से पहले लोगों से भी बातचीत करते नजर आए।
विश्व की सबसे बड़ी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में भारतीय जनता पार्टी ने मुझे पहुँचाया है। मित्रों, ये चुनाव जो है एक ही मुद्दे पर लड़ा जाने वाला है कि इस देश का नेतृत्व कौन करेगा।
इस दौरान केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह और नितिन गडकरी, शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे, शिरोमणि अकाली दल के सुप्रीमो प्रकाश सिंह बादल और एलजेपी प्रमुख रामविलास पासवान समेत बीजेपी और एनडीए घटक दलों के कई और नेता मौजूद रहे। गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी, राज्य बीजेपी के अध्यक्ष जीतू वाघाणी और दूसरे बीजेपी प्रत्याशी भी इस दौरान मौजूद रहे। गांधीनगर सीट से इस बार बीजेपी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी की जगह पार्टी से अमित शाह चुनाव लड़ रहे हैं। आडवाणी उन्नीस से इस सीट का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। गुजरात में सभी 26 सीटों के लिए 23 अप्रैल को होने वाले मतदान के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने की आखिरी तारीख 4 अप्रैल है।
अपने नॉमिनेशन पेपर इस पार्लियामेंट्री हलके से भर रहे हैं। गुजरात वालों, आप बड़े खुशकिस्मत हैं कि पार्टी प्रेसिडेंट भी आपकी स्टेट के और प्रधानमंत्री भी आपकी स्टेट से। आपने बहुत कोई साधना की होगी जिससे ये दोनों पदवियां आपकी स्टेट को मिली हैं।
अमित भाई विशेष रूप से हमारे पार्टी के ऐसे अध्यक्ष हैं कि उन्होंने पार्टी के विस्तार में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। नॉर्थ ईस्ट से लेकर साउथ इंडिया से लेकर बंगाल तक हर जगह पर भारतीय जनता पार्टी को ताकत और शक्ति के साथ खड़ा करने का श्रेय अमित भाई के नेतृत्व को जाता है।
और आज हमारी सोच एक है, विचार एक है, नेता एक है। मैं विपक्ष को पूछना चाहता हूं कि क्या आप में एक ऐसी कोई बात है कि जो आप हमें बता सकते हैं, देश की जनता को बता सकते हैं? आपका नेता कौन कौन बनेगा प्रधानमंत्री? हमें सत्ता चाहिए, जरूर चाहिए, लेकिन कुर्सी के पागल नहीं है हम, कुर्सी के दीवाने नहीं है हम।
पिछले पाँच साल में जो है गांव-गांव में, घर-घर में, बूथ-बूथ पर इन्होंने, अमित शाह जी ने जो है भारतीय जनता पार्टी को खड़ा करने का काम किया है। और एक तरफ में दो जोड़ी, एक तरफ में दिन रात काम करने वाले कभी सोते नहीं हैं, कब सोते हैं पता नहीं चलता है।
न तो मैं गुजरात का मतदाता हूं और आज यह आज आज यहां पर हमारे अमित भाई अपना नामांकन दाखिल करने जा रहे हैं, न तो उसका मैं प्रस्तावक हूं और न तो समर्थक हूं। फिर भी मैंने फैसला किया कि यदि अमित भाई शाह यदि अपना नामांकन दाखिल करने जा रहे हैं तो उस अवसर पर मैं निश्चित रूप से मौजूद रहूंगा और इसीलिए आज मैं यहां पर मौजूद हूं।
और इसी खबर पर बातचीत के लिए हमारे साथ जुड़े हमारे संवाददाता Panchanan Mishra. Panchanan, high profile Gandhinagar seat पर इस बार बीजेपी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी की जगह अमित शाह चुनाव लड़ रहे हैं। अमित शाह के लिए समर्थन और गठबंधन के नेताओं की मौजूदगी को कैसे देखा जा रहा है?
प्रीति, देखिए, अभी अमित शाह जो है अहमदाबाद में अपना चार किलोमीटर का जो रोड शो है उसको पूरा करके गांधीनगर में कलेक्टर ऑफिस पहुँच चुके हैं। समय दिया गया था लगभग डेढ़ बजे के आसपास वो अपना नामांकन दाखिल करेंगे यहाँ पर और अमित शाह वहाँ पहुँच चुके हैं, नामांकन दाखिल होगा। लेकिन आपने जो सवाल पूछा कि किस तरह से यहाँ पर बीजेपी में जिस अमित शाह को जो ये सीट मिली है, जहाँ से हमेशा लालकृष्ण आडवाणी लड़ा करते थे, तीस उन्होंने लगभग बीस सालों तक यहाँ पर इसका प्रतिनिधित्व किया। उसके बाद अब अमित शाह यहाँ पर आए हैं, राज्यसभा के वो सदस्य हैं, लेकिन इस बार लोकसभा के मैदान में उतर रहे हैं।
हम्म
और हमने देखा है कि किस तरह से अहमदाबाद में जब उनका रोड शो था तो एनडीए के जो लीडर्स हैं उनको बुलाया गया और वो मौजूद रहे और उन्होंने जो बातें कही अमित शाह के बारे में वो अपने आप में बहुत सकारात्मक रही। और ये दिखता है, स्वीकार्यता दिखाई जा दिख रही है कि किस तरह से अमित शाह का जो कद है, न सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते बल्कि एक सर्वसामान्य सर्वमान्य तरीके से यहाँ पर दिख रहा है कि एनडीए में चाहे वो रामविलास पासवान हो, चाहे वो उद्धव ठाकरे हो शिवसेना की ओर से, और प्रकाश सिंह बादल, उन्होंने भी अमित शाह के अमित शाह के बारे में कहा कि किस तरह से उनका जो कद है वो लगातार बढ़ा है और सरकार में या पार्टी में उनकी एक अहम भूमिका भी अपने आप में है। तो ये दिखाने की कोशिश है कि किस तरह से एक शक्ति प्रदर्शन यहाँ पर अमित शाह का और खासकर बीजेपी के लिए इस पूरे अहमदाबाद में देखने को मिला। और क्योंकि ये गुजरात एक बीजेपी के लिए अपने आप में एक अहम स्टेट हमेशा से रहा है। पिछले 2014 के चुनाव में सभी 26 सीटें बीजेपी यहाँ पर जीत कर आई है। नरेंद्र मोदी यहाँ के तीन बार के मुख्यमंत्री रहे, चार बार के मुख्यमंत्री रहे। तो बीजेपी के लिए कहीं ना कहीं पूरा स्टेट और उसको रिप्रेजेंट करता हुआ, क्योंकि प्रधानमंत्री भी गुजरात से हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष भी अब गुजरात से हैं, तो ये एक पूरा सिंबलाइज करता है पूरे देश के लोकसभा चुनाव के मोमेंटम को कि किस तरह से अमित शाह यहाँ से निकलकर और देश भर में जो उनका चुनावी रैलियां होती हैं उसमें मोमेंटम बनाने की कोशिश करते हैं।
हम्म
तो ये एक एनडीए का जो एक गठजोड़ है, ताकत दिखाने की कोशिश के तौर पर इसको हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं।
हम्म
और अपने आप में एक अहम इसलिए भी है क्योंकि बीजेपी ने जो अपना लक्ष्य रखा है 300 प्लस का इस बार लोकसभा के चुनाव में, और जिस तरह एनडीए में एकजुटता नजर आ रही है उसके बाद से ये अपने आप में महत्वपूर्ण हो जाता है कि चाहे वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो या अमित शाह है, उनके साथ एक, एकजुटता बनाकर जो एनडीए के सहयोगी हैं वो खड़े हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया पंचानन इस बातचीत के लिए, इस जानकारी को हम तक पहुंचाने के लिए फिलहाल आपका।
प्रीति।
और इस बीच कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा है कि अगर वो सत्ता में लौटे तो नीति आयोग खत्म करेंगे। उन्होंने ट्वीट करके ये बात कही है। राहुल गांधी ने ट्विटर पर लिखा कि सत्ता में लौटने पर नीति आयोग की जगह बेहद छोटा प्लानिंग कमीशन लेकर आएँगे। इस आयोग के सदस्य देश के बड़े अर्थशास्त्री और जानकार होंगे। इस आयोग में 100 लोगों से भी कम का स्टाफ होगा।
कांग्रेस और बीजेपी के अलावा क्षेत्रीय दलों के नेता भी चुनाव प्रचार में पूरी ताकत झोंक रहे हैं। तेलंगाना की सभी सीटों पर पहले चरण में 11 अप्रैल को होने वाले मतदान के लिए चुनाव प्रचार जोर पकड़ने लगा है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री और टीआरएस प्रमुख के चंद्रशेखर राव ने नालगोंडा में रैली को संबोधित किया। उन्होंने मिरियालागुदा में जनसभा को संबोधित करते हुए दावा किया कि क्षेत्रीय पार्टियाँ ही केंद्र की सत्ता में आएँगी। वहीं डीएमके प्रमुख एमके स्टालिन ने रामेश्वरम में जनसभा को संबोधित किया। इस मौके पर उनके निशाने पर राज्य की सत्तारूढ़ एआईएडीएमके रही। हरियाणा में लोकसभा चुनाव सत्तारूढ़ बीजेपी और कांग्रेस दोनों के लिए बेहद अहम है। इसके अलावा चुनावी नतीजे राज्य की राजनीति के भविष्य की दशा और दिशा भी तय करेंगे। ये चुनावी रण चाचा अभय सिंह चौटाला और भतीजे दुष्यंत चौटाला के राजनीतिक भविष्य का फैसला भी करेगा।
हरियाणा से लोकसभा के लिए 10 सांसद चुनकर आते हैं, लेकिन बीते चुनावी नतीजों पर गौर करें तो अक्सर हरियाणा में लोकसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करने वाले दल ने ही केंद्र में सरकार का गठन किया है। यही वजह है कि राष्ट्रीय दल यहाँ कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते। चुनावी सरगर्मी बढ़ने के साथ ही राज्य में आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो गया है।
इस बार हम अकेले अपने दम पर 10 की 10 सीट लड़ रहे हैं और जिस प्रकार से जो तीन सीट इस बार जो हमारे पक्ष में नहीं है, सिरसा, हिसार और रोहतक, अभी 25 फरवरी को हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने बूथ स्तरीय कार्यकर्ताओं का सम्मेलन किया, जीत का मंत्र दिया और अब हम पूरे आत्मविश्वास के साथ कह सकते हैं कि सात के साथ साथ ये तीन सीट भी अर्थात 10 की 10 सीट पर भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाएगी।
हरियाणा जो है वो खेती बाहुल्य एरिया है, राज्य है और किसानों को बहुत बुरे दिन देखने पड़े हैं। उनकी जिन्सों के जो भाव हैं उनको नहीं मिल पाए। भारतीय जनता पार्टी ने स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश को लागू करने का वायदा किया था और सरकार उससे पीछे हट गई, नहीं कर पाई।
हरियाणा में सत्ता में रही इंडियन नेशनल लोकदल राज्य में मजबूत राजनीतिक पार्टी मानी जाती है, लेकिन बीते दिनों राजनीतिक विरासत के विवाद के बाद चौटाला परिवार में सुलह की तमाम कोशिशें नाकाम हो गईं। अब अभय चौटाला और 2014 में इनेलो से सांसद बने दुष्यंत चौटाला की राजनीतिक राहें जुदा हो चुकी हैं। सांसद दुष्यंत चौटाला अब जन नायक जनता पार्टी के बैनर तले चुनावी मैदान में कूद पड़े हैं।
हम लोगों के बीच में इसी बात के साथ जा रहे हैं कि दुष्यंत चौटाला ने देश के सबसे युवा सांसद होते हुए 26 साल की उम्र में वो लोकसभा पहुँच गए थे, सबसे युवा सांसद होते हुए जो काम करवाए हैं पिछले पाँच साल में, उनकी तुलना आप बाकी के नौ सांसदों से करके देख लीजिए।
बीजेपी ने 2014 में राज्य में सबसे ज़्यादा सात लोकसभा सीटें जीती थीं। ज़ाहिर है, वो इस बार अपने प्रदर्शन को दोहराना चाहेगी। वहीं पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा समेत पूरी कांग्रेस के सामने अपनी खोई ज़मीन को वापस पाने की चुनौती है। इसके अलावा चौटाला परिवार के दोनों धड़ों के लिए ये चुनाव वर्चस्व की जंग भी बन गया है।
हरियाणा के लिए ये लोकसभा चुनाव कई मायनों में बेहद खास होंगे, जहां एक ओर केंद्र सरकार के गठन में ये अहम भूमिका निभाएंगे, साथ ही राज्य में होने वाले विधानसभा चुनाव में भी इस चुनाव की छाप देखने को मिलेगी। कैमरा पर्सन संतोष यादव के साथ नवविक्रम सिंह, Rajya Sabha TV, चंडीगढ़।
कुछ और अहम खबरें। वित्त वित्त मंत्री अरुण जेटली ने बेंगलुरु में 28 मार्च को छापे की कार्रवाई के खिलाफ आयकर विभाग के दफ्तर के बाहर कांग्रेस और जेडीएस नेताओं की ओर से प्रदर्शन किए जाने पर सवाल उठाए हैं। भ्रष्टाचार को वजह बनाता यूपीए शीर्षक से लिखे गए ब्लॉग में उन्होंने लिखा कि संघवाद का मतलब सिर्फ राज्यों का अधिकार नहीं है, बल्कि भारतीय संघवाद भारत को राज्यों के संघ के रूप में स्थापित करता है और केंद्र का अधिकार भी उतना ही महत्वपूर्ण है। देश की सुरक्षा, संप्रभुता, आतंकवाद के खिलाफ कार्रवाई, सीमा प्रबंधन, कस्टम चेक पॉइंट्स, आयकर विभाग की कार्रवाई केंद्र की संवैधानिक शक्तियों में शामिल है। उन्होंने कहा कि ऐसे में अगर राज्य इनमें से किसी के भी रास्ते में आता है तो संघीय नियमों का उल्लंघन करता है। बेंगलुरु की घटना का जिक्र करते हुए उन्होंने लिखा कि टैक्स अधिकारियों ने बयान जारी करके कहा कि किसी सांसद, विधायक या मंत्री के यहां तलाशी नहीं ली गई थी। इतना ही नहीं, किसी राजनीतिक नेता और कार्यकर्ता के खिलाफ भी कार्रवाई नहीं थी। ये कार्रवाई कर्नाटक के पीडब्ल्यूडी विभाग के कॉन्ट्रैक्टर और इंजीनियर्स के खिलाफ थी। वित्त मंत्री ने पूछा कि फिर प्रदर्शन क्यों किया गया, जिसमें राज्य के मंत्री और मुख्यमंत्री भी शामिल हुए। वित्त मंत्री ने कहा कि कांग्रेस और जेडीएस की तरफ से जरूरत से ज्यादा प्रतिक्रिया संदेह पैदा करती है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू आज विशाखापट्टनम जिला अदालत की 125वीं वर्षगांठ समारोह में शामिल हुए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि सामाजिक परिवर्तन लाने के लिए न्यायपालिका को हमेशा एक महत्वपूर्ण साधन के रूप में देखा जाता है। उन्होंने कहा कि न्यायपालिका हमारे लोकतांत्रिक राजनीति का एक प्रमुख स्तंभ है। लोकतंत्र के तीन स्तंभों में महत्वपूर्ण स्तंभ होने के नाते न्यायपालिका यह सुनिश्चित करती है कि संवैधानिक प्रावधानों का पालन किया जाता है।
Will uphold the great values established by their predecessors. My dear friends, judiciary is an important constitutional organ and not only plays a major role in ensuring constitutional equilibrium between competing and conflicting interests of various stakeholders and other organs of the states, but also is the ultimate interpreter of law.
Coming to justice delivery system in our country, it is indeed a matter of concern that the pendency of cases is huge at various levels. Judiciary is a key pillar of our democratic polity. It is meant to be dispassionate monitor of constitutional values, being the critical, crucial pillar among the three pillars of democracy, judiciary ensures that the constitutional provisions are followed both in letter and spirit.
Jammu Kashmir के नेशनल हाईवे पर एक कार में संदिग्ध धमाका होने से अफरा तफरी मच गई। उस वक्त वहाँ सीआरपीएफ जवानों का काफिला भी गुजर रहा था। धमाके से सेना की गाड़ी को भी थोड़ा नुकसान पहुँचा है, लेकिन फिलहाल किसी के हताहत होने की खबर नहीं है। केंद्र ने शुक्रवार को जम्मू कश्मीर में आतंक संबंधी गतिविधियों और आतंकवादियों को धन मुहैया कराने के खिलाफ संगठित कार्रवाई सुनिश्चित करने के लिए एक बहुविभागीय आतंक निगरानी समूह गठित किया है। इस समूह में जम्मू कश्मीर पुलिस, खुफिया ब्यूरो, सीबीआई, एनआईए और आयकर विभाग के प्रतिनिधि शामिल होंगे। ये समूह आतंकी गतिविधियों का समर्थन करने वाले शिक्षकों समेत सरकारी कर्मचारियों के बीच मौजूद कट्टरपंथियों से सहानुभूति रखने वालों के खिलाफ कार्रवाई करेगा। बिहार बोर्ड की बारहवीं की परीक्षा दे चुके छात्रों के रिजल्ट का इंतजार कुछ ही देर में खत्म होने वाला है। बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड अब से थोड़ी देर में बिहार इंटरमीडिएट के परिणाम की घोषणा करेगा। इन परिणामों को आप बिहार बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख पाएँगे। बिहार बोर्ड के 13 लाख से ज्यादा स्टूडेंट्स बोर्ड की आधिकारिक website Bihar board dot A C dot I N और Bihar board online dot Bihar dot G O V dot I N पर जाकर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। इस साल बिहार बोर्ड में बारहवीं परीक्षा में तेरह लाख पंद्रह हजार तीन सौ इकहत्तर छात्रों ने हिस्सा लिया। ये परीक्षा 6 फरवरी से 16 फरवरी तक आयोजित की गई थी और पहली बार रिजल्ट 44 दिनों के भीतर और मार्च महीने में निकाला जा रहा है। तीन देशों की यात्रा के दूसरे चरण में बोलिविया की राजधानी सुक्रे पहुँचे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अपने समकक्ष से मुलाकात करके आपसी हितों से जुड़े मुद्दों पर चर्चा की। बातचीत के दौरान दोनों नेताओं ने आपसी व्यापार, अंतरिक्ष, आईटी समेत दूसरे क्षेत्र में आपसी सहयोग बढ़ाने पर जोर दिया। इस दौरान दोनों देशों के बीच संस्कृति, खनन और अंतरिक्ष समेत आठ समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए। भारत ने विकास परियोजनाओं के लिए बोलिविया को 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर लाइन ऑफ क्रेडिट देने की पेशकश की। राष्ट्रपति की तीन दिवसीय बोलिविया यात्रा राजनयिक संबंधों की स्थापना के बाद से लैटिन अमेरिकी देश की पहली उच्च स्तरीय यात्रा है। भारत की पहल पर बोलिविया अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल हो गया है। दोनों देशों ने स्वच्छ ऊर्जा को बढ़ावा देने के लिए मिलकर काम करने के लिए प्रतिबद्धता जताई।
This is the first ever state visit between India and Bolivia, and I feel honored to be part of this historic moment in our diplomatic ties. Ladies and gentlemen, President Evo Morales and I had extensive talks today.
We discussed a range of areas of mutual interest in bilateral, regional and multilateral fields. We have reaffirmed our commitment to strengthen our political and economic engagement. India feels privileged to share its development experience with Bolivia under the framework of South-South cooperation.
Esperar y conversar con el presidente Morales en este foro.
In this spirit, we are happy to offer 100 million US dollar line of credit to Bolivia for financing development projects.
En, en ese aspecto estamos felices de ofrecer 11 millones de dólares para incentivar las iniciativas de Bolivia.
We are happy to have Bolivia as a partner in the International Solar Alliance and welcome the signing of the framework agreement establishing the bond.
Estamos felices de colaborar a Bolivia y, bien, y acogemos la firma de la
In addition, we have signed eight MOUs in the field of culture, visa waiver arrangement for diplomats, exchange between diplomatic academies, mining, space, traditional medicine, establishment of Center of Excellence in IT and Bioceanic Railway Project.
También estamos felices de haber celebrado acuerdos de minería.
इस मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को राष्ट्रपति मोरालेस ने बोलीविया के सर्वोच्च राजकीय सम्मान से सम्मानित किया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारत के लोगों की ओर से सम्मान स्वीकार किया और इसे भारत और बोलीविया की दोस्ती के लिए समर्पित किया। राष्ट्रपति भारत बोलीविया व्यापार बैठक में भाग लेंगे, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को भी संबोधित करेंगे और भारतीय समुदाय के सदस्यों से भी बातचीत करेंगे। बात खेलों की, मलेशिया में सुल्तान अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला आज भारत और दक्षिण कोरिया के बीच होगा। टीम इंडिया की कोशिश जीत की लय को बरकरार रखते हुए फाइनल में जीत के इरादे के साथ उतरेगी। टूर्नामेंट में भारत और कोरिया के बीच ये दूसरा फाइनल है। 2010 में दोनों के बीच खेला गया फाइनल बारिश के कारण नहीं हो सका था और दोनों को संयुक्त विजेता घोषित किया गया था। बात खास शख्सियत की। महान स्वतंत्रता सेनानी श्यामजी कृष्ण वर्मा की आज पुण्यतिथि है। उनका जन्म 4 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को गुजरात के मांडवी गाँव में हुआ था। श्यामजी कृष्ण वर्मा भारत के उन अमर सपूतों में से हैं जिन्होंने अपना संपूर्ण जीवन भारत की आज़ादी के लिए लगा दिया। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने अपना जीवन भारत की स्वतंत्रता के लिए माहौल बनाने और नवयुवकों को प्रेरित करने में लगाया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महान स्वतंत्रता सेनानी श्यामजी कृष्ण वर्मा की पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि दी। प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया कि श्यामजी कृष्ण वर्मा ने अपना संपूर्ण जीवन आज़ादी की लड़ाई में समर्पित कर दिया। उनके अमूल्य योगदान से देशवासियों को सदैव प्रेरणा मिलेगी। नई दिल्ली के जयपुर हाउस स्थित national gallery of modern art में कल पैंसठवां स्थापना दिवस मनाया गया, जहाँ कलाकारों की कला को ज्यादा से ज्यादा दर्शकों तक पहुँचाने के लिए नाइट म्यूजियम शुरू किया गया है, जिसमें अब से ये गैलरी शुक्रवार और शनिवार के दिन रात आठ बजे तक खुली रहेगी। महीने के आखिरी शुक्रवार को ये समय सीमा बढ़ाकर ग्यारह बजे कर दी गई है। अब ये म्यूजियम दर्शकों के लिए सुबह दस बजे से शाम साढ़े छह बजे तक खुला रहता था। महानिदेशक अद्वैत गणनायक के मुताबिक नाइट म्यूजियम शुरू करने का मकसद ज्यादा से ज्यादा दर्शकों तक कलाकारों की कला को पहुंचाना है।
और इसी के साथ फिलहाल खबर दोपहर में इतना ही। आप बने रहिए Rajya Sabha TV के साथ। नमस्कार।